बाके बिहारी कब और कहाँ से आए, बाके बिहारी का मंदिर कैसे बना और निधिवन और बाके बिहारी के बीच क्या रहस्य है, शायद ही आप लोग जानते हों। आइए आज हम आपको बताते हैं कि बाके बिहारी आज से 515 साल पहले प्रकट हुए। ऐसा बताया जाता है कि स्वामी हरिदास जब निधिवन में भगवान का भजन किया करते थे, उस दौरान कुछ लोगों ने स्वामी हरिदास से पूछा, क्या आपके भगवान हैं? उस दौरान स्वामी हरिदास ने उनसे कहा कि आप सभी को बुलाओ निधिवन में, आज हम अपने भगवान को बुलाकर ही रहेंगे। इस दौरान निधिवन में सभी समाज के लोग जुट गए और स्वामी हरिदास ने अपना भजन करना शुरू कर दिया। उन्होंने इस दौरान भजन गाया था, मायरी सहज जोरी प्रगट भई जू रंग की, गौर श्याम धन दामनी जैसे। उस दौरान स्वामी हरिदास ने जैसे ही ये भजन शुरू किया, बताया जाता है कि उस वक्त बादलों की गर्जना शुरू हो गई और कुछ ही देर बाद भगवान राधा कृष्ण निधिवन में प्रकट हो गए। स्वामी हरिदास ने भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना की कि भगवान, आपको पहनाने के लिए, खिलाने के लिए और बैठाने के लिए हमारे पास जगह है, मगर राधा रानी के लिए कपड़े और खिलाने के लिए अच्छे भोजन नहीं हैं। जिसके बाद राधा और कृष्ण एक हो गए और वहाँ पर एक ऐसी प्रतिमा प्रकट हो गई जिसे बाके बिहारी के रूप में लोगों ने पूजना शुरू कर दिया। और ये प्रतिमा आज भी बाके बिहारी के स्वरूप में बाके बिहारी मंदिर में स्थापित है। कहा जाता है कि बाके बिहारी मंदिर के अंदर आप किसी भी कोने में खड़े हो जाइए, आप बाके बिहारी की मूर्ति को देख लेंगे तो आपको लगेगा कि बाके बिहारी की मूर्ति भी आप ही को देख रही है। और वहीं दूसरी तरफ निधिवन में आज भी बताया जाता है कि भगवान श्री कृष्ण और राधा जी आते हैं और शयन करते हैं। सुबह जब मंदिर खुलता है तो मंदिर के अंदर भोग चढ़ा होता है और प्रसाद और शयन कक्ष अस्त व्यस्त होता है। लोगों की ये श्रद्धा है कि भगवान श्री कृष्ण और राधा जी खुद यहाँ पर मौजूद होते हैं, वो खाते हैं। उनके लिए जो साजो सामान लगाया जाता है वो वहाँ पर आराम करते हैं। यानी कि श्री कृष्ण और राधा जी दोनों ही निधिवन में मौजूद हैं।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.